Hello friends, welcome to my channel Swati's Rasoi. आज मैं Pav बनाने जा रही हूँ, जो घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। इस Pav की खासियत यह है कि इसे बनाने के लिए मैंने यीस्ट या इनो का इस्तेमाल नहीं किया है और इसे मैंने माइक्रोवेव में नहीं बनाया है। यह कढ़ाई में बनने वाला बहुत ही आसान सी रेसिपी है। इसे देखने के लिए आप पूरी वीडियो को देखिए। आपको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड और रिलेटिव में इसे शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।
सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे।
डेढ़ कप मैदा, दो चम्मच रिफाइंड ऑयल, एक चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच पाउडर शुगर, एक चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा, दो चम्मच दही और एक कप दूध। एक बॉल लेंगे,
उस पर छन्नी रखेंगे।
उसमें मैदा, नमक, powder sugar, baking powder, baking soda डालकर इसे छान लेंगे। अब इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल हमने बचा लिया है। अब इसमें डालेंगे दही। इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसे मिला लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डालकर सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। डो बना लिया है। इतना डो बनाने में थ्री फोर्थ कप दूध लगा है। अब हम जो रिफाइंड ऑयल हमने थोड़ा सा बचा लिया था वो इस डो पर डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे, जिससे कि यह बिल्कुल चिकना सा डो तैयार हो जाए। इसे लगातार मिलाते रहेंगे। ऐसा हमें लगभग सात से आठ मिनट करना है। ऐसा करने से Pav बिल्कुल सॉफ्ट और टेस्टी बनेगा। Pav बनाने के लिए अच्छा सॉफ्ट डो तैयार हो गया है। केक टिन में रिफाइंड ऑयल लगाकर इसे चिकना कर लिया है। अब हम इस डो को चार बराबर भागों में बांट लेंगे। अब इसमें से एक लोई लेंगे और इसे दोनों हाथों की सहायता से इस तरह से गोल शेप देंगे। यह देखिए,
इसी तरह हम बाकी के Pav भी बना लेंगे। Pav बना लिया है, इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। एक कढ़ाई को गैस पर रखेंगे, उसमें नमक डालेंगे, नमक को फैला लेंगे, उसमें डालेंगे स्टैंड और इसे ढककर 10 मिनट के लिए प्री हीट करेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम से लो रखेंगे। कढ़ाई प्री हीट हो गया है, अब हम इसका ढक्कन हटा लेंगे। अब इसमें Pav वाली ट्रे रखेंगे, इस पर थोड़ा-थोड़ा दूध लगा देंगे, जिससे कि यह हार्ड नहीं रहेगा, हमारा Pav सॉफ्ट बनेगा। इसे ढक करके लो फ्लेम पर 40 से 45 मिनट तक पकाना है। 40 मिनट हो गया है, अब हम इसका ढक्कन हटा लेंगे।
ये कितना अच्छा Pav बना है। अब हम गैस बंद कर देंगे और ट्रे को कढ़ाई में से निकाल लेंगे। अब इस पर रिफाइंड ऑयल या बटर लगाएंगे, जिससे कि Pav बहुत ही सॉफ्ट बनता है। इसे गीले कपड़े से
ढक करके आधा घंटा के लिए छोड़ देंगे।
कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी Pav बना है। Pav तैयार है। इससे आप Pav भाजी या बड़ा Pav में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं। यह बहुत ही टेस्टी बनता है। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए। Thank you.